स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज हम पतंजलि और BabaRamdev जी के बारे में जानने वाले हैं कि उनकी जो कंपनी है पतंजलि, जो 2010 में 100 करोड़ रुपए से बढ़कर उनका टर्नओवर या फिर कहीं उनकी कमाई जो है वो आज की डेट में छब्बीस हजार करोड़ या फिर कहूँ 26,400 करोड़ पहुँच गई है। वो कैसे पहुँची है, आज इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे कि मोदी गवर्नमेंट के कारण, मतलब कि जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी बने हैं तब यहाँ पर पतंजलि के अंदर काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखा गया है या फिर कहें कि इनकी कमाई बहुत ज़्यादा हुई है। वो कैसे, चलिए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं। ओके, थोड़ा सा हम एक बार इतिहास के बारे में जानेंगे कि जो BabaRamdev जी वो कहाँ से आते हैं, उनका जन्म कहाँ हुआ, तो उनके बारे में वहाँ से जानते हुए फिर धीरे-धीरे आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो यहाँ पर लिखा गया है, देखिए ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर जितनी भी जो मैंने बातें आपको बताने वाला हूँ वो सारी मैंने दैनिक भास्कर से ली है। तो ऐसा नहीं है कि मैं कहीं से रिसर्च करके मैं, मैंने अपने तौर पर रिसर्च की, नहीं, ये दैनिक भास्कर से आई है। और दैनिक भास्कर ने एक ब्लूम, BloombergQuint एक रिपोर्ट है, वहाँ से इन्होंने ये उठाई है। तो समझ लीजिए कि ब्लूमबर्ग रिपोर्ट, BloombergQuint ने एक रिपोर्ट जारी की, वहाँ से दैनिक भास्कर ने उठाई, दैनिक भास्कर ने मैंने, दैनिक भास्कर से मैंने उठाई और फिर मैं आप लोगों को यहाँ पर बता रहा हूँ। ओके, शुरू कर लेते हैं। अभी आप लोगों को फिलहाल एक चीज़ पता होगी कि थोड़े टाइम पहले कंट्रोवर्सी हुई थी एलोपैथिक को लेकर, जहाँ पर BabaRamdev जी ने एक बात बोल दी थी। उन्होंने क्या बोल दिया था कि गजब तमाशा है, एलोपैथी एक ऐसी स्टूपिड और दिवालिया साइंस है जहाँ पर क्लोरोक्वीन फेल हुई, फिर वहाँ पे स्टेरॉइड फेल हुई, प्लाज्मा थेरेपी को बैन कर दिया गया। यहाँ पर इसके ऊपर तो एक आर्टिकल भी आया था। इवरमेक्टिन पर रोक लग गई, बुखार की कोई भी दवा कोरोना पर काम नहीं कर रही। ये बात कहते हुए BabaRamdev जी ने कहा कि भैया जो ये एलोपैथिक है इससे लाखों लोगों की मौत हुई है, जितना ऑक्सीजन ना मिलने के कारण नहीं हुई उससे कहीं ज़्यादा मौत एलोपैथिक की दवाई लेने से लोगों की मौत हो गई है। तो ये जब ये बात उन्होंने बोली थी, जहाँ पर ये बैठे हुए थे वहाँ पर बहुत सारे लोग आए हुए थे, जब ये बात इन्होंने बोली तो इसके ऊपर भाई बहुत ज़्यादा विवाद हुआ। विवाद होने के बाद यहाँ पर जो एलोपैथी के जो डॉक्टर हैं वो इनके विरुद्ध आ गए थे। अभी उसके बारे में बात करेंगे। उन्होंने बताया कि 1200 डॉक्टर जो हैं वो अपनी जान गंवा चुके हैं और आप यहाँ पर ऐसी बात कर रहे हैं। तो ये विवाद चलता है आयुर्वेदिक और एलोपैथिक के बीच में, ये विवाद बहुत टाइम से चलता है। उसके पीछे अभी हम बात नहीं करने वाले हैं। फिलहाल अभी आने वाले वीडियो के अंदर ही मैं आप लोगों को कुछ थोड़ी बहुत इसके बारे में जानकारी दे दूंगा। ओके, ये विवाद हुआ। अब जिस रफ्तार से इनके साथ विवाद जुड़े हैं भैया, उस रफ्तार से इनका बिजनेस भी बढ़ा है। ब्लूमर, मैंने कहा ना, ये ब्लूमबर्ग रिपोर्ट है, BloombergQuint की एक रिपोर्ट आई है जिसमें इन्होंने बताया है कि जो ये जो साल चल रहा है, छब्बीस वित्त वर्ष जो चल रहा है, 26,400 करोड़ रुपए का रेवेन्यू जुटाया। ये बात खुद कंपनी ने बताई और इवन कंपनी ये कह रही है, पतंजलि कंपनी खुद कह रही है कि उन्होंने 400% की बढ़ोतरी की है। कब? कोरोना महामारी के दौरान भैया, कोरोना महामारी के दौरान। ये बात खुद कंपनी बात बोल रही है। क्लियर यहाँ पर। अब थोड़ा सा हिस्ट्री के बारे में जान लेते हैं कि क्या हुआ। 1968 के अंदर जन्म हुआ, कहाँ, किनका? BabaRamdev जी का। इनके कहाँ पर हुआ? हरियाणा के सैदालीपुर गांव में। वहां पर ये जिनके पिता का नाम है रामनिवास यादव, इनकी माता का नाम है गुलाबो देवी, और जहां पर इनका शुरू में नाम रखा गया था वो रामकिशन था। 1977 के अंदर बचपन में ही मतलब क्या हुआ, इनको लकवा लग गया। तो 1977 के अंदर साधु एक घर आए इनके, रामकिशन ने, जब इनका रा, BabaRamdev जी ही इन, जिनका बचपन का नाम रामकिशन है, तो इन्होंने क्या किया, उन साधु जी, साधु से एक किताब ले ली, योग की एक किताब ले ली, और जब वो योग करने लगे तो उन योग से इनको बहुत ज़्यादा आराम मिला। 1985 में रामकिशन ने खानपुर में एक संस्कृत गुरुकुल ज्वाइन किया। कब? 1985 में। 1989 के अंदर एक उनके जो अध्यापक थे उनकी सलाह पर इन्होंने अपना नाम बदल लिया और नाम बदलकर इन्होंने कर लिया रामदेव 1989 के अंदर। इन्होंने संस्कृत, वेद व्यास, वेद दर्शन, योग और आयुर्वेद, आयुर्वेद में आचार्य होने के बाद 1990, 1990 में ही जींद के एक गुरुकुल में प्रिंसिपल बन गए। कब? 1990 में। ओके, 1991 में ये सब इन्होंने छोड़ दिया और वो गंगोत्री चले गए। एक चीज यहाँ पर आप देखोगे तो ये 7 बार करीब मौत के करीब पहुंचे। ये खुद BabaRamdev जी ने ये बात बोली, यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान ये बात बोली थी। पहले तो ये कि इनको चेहरे के एक तरफ यानी लेफ्ट साइड पे लकवा लग गया था और 25 फीट की इमारत से ये नीचे गिर गए थे, जहां पर इनके सर पे 7 टांके आए थे। भैंस की पूंछ पकड़ के तालाब में डूबने लग गए थे। रिश्तेदारों ने इनको मारने की कोशिश की। हरिद्वार में 50 लोगों की भीड़ ने इकट्ठा हो गए थे इनको मारने के लिए। उन्होंने गलती से आर्सेनिक पी लिया था, जिसके कारण इनको अस्पताल में जाना पड़ा था और रामलीला मैदान में पुलिस ने हमला कर दिया था, जहां पर ये सलवार कमीज पहनकर जब जा रहे थे। ये बात यहाँ पर आपको पता होगी, जब अन्ना हजारे जी के साथ ये जुड़े हुए थे उस अभियान में, इंडिया अगेंस्ट करप्शन के उस आंदोलन में, तो वहां पर ये चीज़ हुई थी। अब क्या होता है, रामदेव ने, रामदेव जी ने हरिद्वार में गंगा किनारे दो शिष्यों को योग सिखाना शुरू किया और उन दो शिष्यों में से एक शिष्य ने, बस एक शिष्य ने क्या किया, इनकी मुलाकात करवा दी किससे, गुजराती व्यापारी से। भैया जहां गुजराती आ जाए समझ लो व्यापार शुरू हो गया। गुजराती व्यापारी थे जीवराज भाई पटेल। ये इनको लेके गए कहां पर, सूरत में लेके गए। सूरत में जाने के बाद 200 लोगों का क्या लगाया गया, एक कैंप लगाया गया, योग कैंप लगाया गया। किन्होंने लगवाया था, जीवराज भाई पटेल ने। ओके, इस तरह कैंप चल पड़े, एक कैंप का सिलसिला यहाँ पर चलना शुरू हो गया। 1995 के अंदर जीवराज पटेल ने BabaRamdev जी को साढ़े तीन लाख रुपए दिए और BabaRamdev जी ने डेढ़ लाख रुपए अपने चाहने वालों से ले लिए। टोटल पांच लाख रुपए हो गए।
अब ये पांच लाख रुपए लेकर इन्होंने क्या किया, एक दिव्य फार्मेसी और दिव्य योग ट्रस्ट की शुरुआत कर ली। ये क्या था भैया? ये कनखल हरिद्वार में था, आयुर्वेदिक हॉस्पिटल और रिसर्च सेंटर था ये। ओके, सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट आता है 2001 में। 2001 में 20 मिनट का एक सेशन, इनको एक स्लॉट दिया जाता है, कहां पर? एक संस्कार चैनल के ऊपर। देखिए जितने भी चैनल होते हैं ना उनमें टाइम डिवाइड हुआ होता है, तो BabaRamdev जी को 20 मिनट का एक स्लॉट मिल गया, कहां पर? आ, संस्कार चैनल के ऊपर। यहां पर इन्होंने क्या किया, योग चला, योग सिखाना शुरू किया और सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट माना जाता है क्योंकि यहां पर इनकी पॉपुलैरिटी लोगों को पता, मतलब कि पॉपुलैरिटी हो गई, बहुत ज्यादा होने लगी, यहां से पहचान बनने लगी पूरे देश के अंदर। तीन साल बाद वो आस्था चैनल के ऊपर आ गए, वहां पर भी ये लाइव योग सेशन देने लग गए। और आज इन दोनों चैनलों के ऊपर, संस्कार चैनल और आस्था, ज्यादा मालकिन, माल, मालिकाना हक इनके पास है, आयुर्वेद और उनके सहयोगियों के पास आ गया है। धीरे धीरे रामदेव बाबा जी जो हैं वो राजनीति में भी दखल देना उन्होंने शुरू कर दिया। ओके, अब क्या होता है कि 2007 में BabaRamdev जी पतंजलि योग पीठ की शुरुआत करते हैं। पतंजलि योगपीठ शुरुआत करने के बाद इस इवेंट में कितने लोग आए थे भैया? लोग नहीं, यहाँ पर मुख्यमंत्री आए थे, पंद्रह मुख्यमंत्री आए थे 2007 में। मायने रखते हैं पंद्रह मुख्यमंत्री। F M, F M C G sector में पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड 2009 में शुरुआत की गई। कब? 2009 में पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड की। इसने जैसे भैया ये देखो पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड आई 2009 में, तो हिंदुस्तान यूनिलीवर जो एक ब्रिटेन की कंपनी है, खलबली मच गई थी, नेस्ले, डाबर, इनमें खलबली मच गई थी। हिंदुस्तान यूनिलीवर बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट हैं इसके। और जब शुरुआत में 2009 में BabaRamdev जी की जो कंपनी आई थी, इन्होंने स्टार्टिंग में सिर्फ और सिर्फ 50 प्रोडक्ट ही लॉन्च किए थे, फिर बढ़ते बढ़ते आज की डेट में 500 प्रोडक्ट हो गए हैं। 2012 में कंपनी का टर्नओवर कितना था? 450 करोड़। 2016 में ये बढ़कर कितना हो गया? 5000 करोड़। सोच सकते हो, 4 साल में 11 गुना की बढ़ोतरी हो गई, मतलब इतना ज्यादा यार, इतना ज्यादा। 2021 की बात करें तो ये फिलहाल 26,000 करोड़ रुपए है। और यहाँ पर आप एक चीज देखें तो कब कब विवादों में रहे BabaRamdev, जो देख लेते हैं एक बार। 2004 के अंदर इनके ऊपर ये इल्जाम लगा कि अपनी दवाओं के अंदर ये इंसानी, इंसानों की हड्डी मिलाते हैं, ये बात इन, हुई, इनके ऊपर आरोप लगा। 2005 में एक सहयोगी डॉक्टर की अचानक मौत हो गई, ये इल्जाम इनके ऊपर लगा। 2005 में ही टैक्स से गड़बड़ी पर जितेंद्र राणा की रेड पड़ी। 2007 के अंदर शंकर देव आश्रम से अचानक से गायब हो गए, इनके ऊपर सीबीआई इंक्वायरी चली, अभी बात करेंगे उसके बारे में। 2002 में राजीव दीक्षित जी, बहुत बड़े, बहुत बड़ा नाम है राजीव दीक्षित जी का, बहुत बहुत ज्ञानी इंसान है ये, तो उनकी अचानक मौत हो गई छत्तीसगढ़ के अंदर।
2011 में रामलीला मैदान में आधी रात को गिरफ्तारी हुई। बाल कृष्ण पर फर्जी दस्तावेज का केस लगा। 2015 में मा, मारपीट मामले में भाई, इनके भाई राम भरत गिरफ्तार हुए। अभी उनको बेल मिल गई, अभी उसके बारे में आएगा अभी इसमें, इस वीडियो के अंदर ही। 2016 में भारत माता के नारे पर विवादित बयान दे दिया। 2018 में बाणगंगा प्रदूषित करने का आरोप लगा और 2021 के अंदर एलोपैथी को दवाई, दिवालिया साइंस कहा, यानी स्टूपिड साइंस कह दिया। तो देख सकते हो कि कितनी बार ये कंट्रोवर्सी में रहे हैं। ओके, एक मिनट, यहां पर आते हैं। अब क्या होता है कि आ, ये किसी राजनीतिक पार्टी से तो नहीं जुड़े BabaRamdev जी, लेकिन इनकी इच्छा थी कि भैया ये राजनीति में जाए। तो इसकी झकल, इसकी झलक जो है वो 2010 में देखने को मिलती है, जब ये राजीव दीक्षित जी के साथ मिलकर एक भारत स्वाभिमान एक आंदोलन शुरू करते हैं। उन्होंने कहा था कि यह आंदोलन एक राजनीतिक पार्टी बनेगा और 543 यानी 543 लोकसभा सीटों के ऊपर अपने उम्मीदवार उतारेंगे ये। हालांकि 2010 के अंदर राजीव दीक्षित जी की छत्तीसगढ़ में भिलाई में अचानक मौत हो गई थी, जिनके कारण भाई क्या हुआ, ये सपना अधूरा रह गया। 2011 में BabaRamdev जी ने अन्ना हजारे का, अन्ना हजारे के साथ मिलकर इंडिया अगेंस्ट करप्शन आंदोलन ज्वाइन कर लिया। इसके बाद 4 जून दो हज़ार दो हज़ार ग्यारह को रामलीला मैदान में उन्होंने अपना एक भ्रष्टाचार मिटाओ सत्याग्रह शुरू किया। आंदोलनकारियों के खिलाफ आधी रात को पुलिस ऑपरेशन शुरू हुआ। सलवार कमीज पहनकर भाग रहे BabaRamdev जी को तब वहां पर गिरफ्तार कर लिया गया था। ओके, रामदेव जी की राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं कहां खत्म होती हैं? नरेंद्र मोदी जी से जब ये मिलते हैं। 2012 में गुजरात विधानसभा के चुनाव में उन्होंने मोदी जी के लिए प्रचार शुरू किया था। 2014 के अंदर लोकसभा चुनाव में ये क्या किए, जेएनयू के प्रोफेसर अरुण कुमार और दो अन्य रिसर्च पेपर के आधार पर BabaRamdev जी ने एक काले धन का मुद्दा उठाया और ये जो चीज़ थी बहुत फायदा किया यहाँ पर। 2014 के इलेक्शन में प्रधानमंत्री पद के दावेदार नरेंद्र मोदी जी के लिए ये एक परफेक्ट स्लोगन साबित हुआ। कब यहाँ पर ये इन्होंने काले धन का जो मुद्दा उठाया था। BabaRamdev जी ने पीएम मोदी के साथ टोटल कितनी रैलियां की? 4 रैलियां साझा की थी। ओके, मोदी सरकार के आने के बाद पतंजलि को क्या-क्या फायदे हुए, ये काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत फायदे हुए, आप जानकर हैरान हो जाएंगे। प्रधानमंत्री बनने के बाद नरेंद्र मोदी जी ने फरवरी 2015 में योग से जुड़े चैरिटेबल ट्रस्ट के लिए आय को सर्विस टैक्स के दायरे से बाहर कर दिया। भैया सिंपल भाषा में समझाऊं तो टैक्स फ्री कर दिया, ऐसा समझो इसको, क्लियर। इसका क्रेडिट किसको गया? रामदेव जी को गया। 2017 की एक राइटर्स एक रिपोर्ट निकालते हैं, राइटर्स एक रिपोर्ट्स निकालने वाली संस्था है, उनकी एक रिपोर्ट निकली जिसके मुताबिक नरेंद्र मोदी जी की सत्ता में आने के बाद राज्यों के साथ जो लैंड डील हुई उस लैंड डील में पतंजलि को 336 करोड़ रुपए का फायदा हुआ, रियायत दी गई, यानी फिर फायदा ही हुआ। पतंजलि ने करीब 2000 एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया है। 2000 एकड़, एक एकड़ अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूं, 4880 गज <laughs> ऐसा होता है। तो अब समझ लो इस, ये यहाँ पर है दो हजार, दो हजार एकड़, 2000 एकड़, शायद गज तो आपको पता होगा, आप इससे कैलकुलेट कर लेना। ओके, अब कितनी है इनके पास? 2000 एकड़ जमीन है। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 25,000 करोड़ बढ़ा है पतंजलि का रेवेन्यू। यहाँ पर देखिए 2010 में शुरू हुआ, हुआ यहाँ पर इनका 100 करोड़ से, तो अब कितना जा पहुंचा है यहाँ पर 26,400 करोड़। कब? 2020 और 21 के वित्त वर्ष के अंदर आप ये देख सकते हैं। क्लियर यहाँ पे। और यहाँ पर आप देखिए कि 870 करोड़ रुपए आयुर्वेद की दवाएं, 940 करोड़ रुपए का दंत कांति मंजन, 825 करोड़ रुपए का शैम्पू, चौदह सौ सैंतालीस यानी 1447 करोड़ रुपए की देसी घी, 574 करोड़ रुपए का हर्बल साबुन, 870 करोड़ रुपए का, ये तो फिर से शायद वही सेम चीज़ें आ गई हैं, ये 870 और ये 870 सेम है। मतलब ये चीज़ें देख सकते हो आपके सामने मैंने लगा रखी हैं, आपको बिल्कुल मतलब वीडियो को रोककर तसल्ली से देख लेना इसको। ओके, आगे आते हैं, क्या क्या फायदे हुए हैं अभी और देखते हैं। मोदी सरकार के आने के बाद BabaRamdev जी और उनके सहयोगियों को कानूनी राहतें भी मिली हैं। कैसे? यूपीए सरकार के, यूपीए सरकार ने फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के एक्ट का उल्लंघन करने के कारण उनके ऊपर केस था। बीजेपी के सरकार में आने के बाद ये केस बंद कर दिया गया। बालकृष्ण के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस था, 2014 में बंद कर दिया गया उसको। सीबीआई में, सीबीआई ने BabaRamdev के गुरु शंकर देव के रहस्यमय तरीके से गायब होने के कारण मामला जो है वो मतलब वो इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चल रही थी, वो क्लोज कर दिया गया। 2015 में उत्तराखंड में पुलिस ने BabaRamdev जी के भाई भरत पर मारपीट के केस में गिरफ्तार किया था, अब वो बेल में बाहर आ गए हैं। रुचि सोया, अभी आते हैं, रुचि सोया एक कंपनी है जिसको खरीद लिया पतंजलि ने। क्लियर यहाँ पे। 2017 में नेशनल लॉ ट्रिब्यूनल ने इंसॉल्वेंसी प्रक्रिया के तहत रुचि सोया की नीलामी का आदेश दे दिया था 2017 के अंदर। रुचि सोया पर बैंकों का 9,345 करोड़ रुपया बकाया था, ये देना था, इसलिए इसको बेचने के मतलब इसको भी इसकी नीलामी शुरू कर दी गई थी। दिसंबर 2019 में रुचि की सोया को पतंजलि ने 4,350 करोड़ रुपए में खरीद लिया। इसके लिए कंपनी ने 3,200 करोड़ रुपए का कर्ज लिया। कहां कहां से लिया? SBI से पतंजलि ने SBI से 1200 करोड़ रुपए, सिंडिकेट से 400 करोड़ रुपए, पंजाब नेशनल bank से 700 करोड़ रुपए, यूनियन bank ऑफ इंडिया से 600 करोड़ रुपए और इलाहाबाद bank से 300 करोड़ रुपए लिए। रुचि सोया के अधिग्रहण के बाद शेयरों इसके जो शेयर दाम जो है वो पिचानवे रुपए से बढ़कर बारह सौ बहत्तर रुपए पहुंच गया। रुचि सोया में 2020 में कुल तेरह हजार एक सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए का रेवेन्यू दिया है भैया। यहाँ पर आप देख सकते हो दो हजार तेरह हजार सात सौ एक सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए का रेवेन्यू आया है।
वित्त वर्ष 2021 के शुरुआती नौ महीनों में रुचि सोया का कुल रेवेन्यू ग्यारह हजार चार सौ अस्सी करोड़ रुपए था। रुचि सोया का जो मालकिन मालिकाना हक जो है लगभग पतंजलि के पास जो है वो 98.9 परसेंट है और इस 98.9 परसेंट में से 848.7 परसेंट सीधा पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड के पास है, बाकी दिव्य योग्य मंदिर ट्रस्ट के पास और पतंजलि की एसोसिएट कंपनी के पास है। रुचि सोया मैन्युफैक्चरिंग लोकेशन देश भर में 22 जगह पर है। यहाँ पर इसकी मैन्युफैक्चरिंग साइट्स क्या क्या बनाती है? न्यूट्रेला, महाको, महाकोश, रुचि गोल्ड, रुचि स्टार, सनरिच, ये चीज़ें ये बनाती है। एक बार ज़रा यहाँ पर देख लीजिए कि पतंजलि की शुरुआत हुई 2006 के अंदर, इसका रुचि सोया की शुरुआत हुई यानी अधिग्रहण हुआ 2019 में। 2020 में रिवेन्यू यहाँ पर आप देख सकते हैं 9022 करोड़ और यहाँ पर इसका रिवेन्यू देख सकते हैं 13,042 करोड़। ये दोनों को मिलाकर बताया गया है पहले वाली स्लाइड के अंदर। ओके, एफ एम सी जी और आयुर्वेदिक दवाओं के ऊपर इनके प्रोडक्ट आते हैं। इनके प्रोडक्ट न्यूट्रीला, महाकेश, रुचि गोल्ड, रुचि स्टार इनके ऊपर आते हैं। मालिकाना हक किसका चीज़ है? इसके ऊपर रुचि सोया के ऊपर पतंजलि आयुर्वेद का है। और यहाँ पर बालकृष्ण, मुक्तानंद, अजय कुमार आर्य, राकेश मित्तल, मुधा, जयदेव आर्य, शशि चंद्र झा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ओके, इसके अलावा प्रमुख कंपनियां क्या हैं पतंजलि की, यहाँ पर देख सकते हैं। Patanjali Arogya private limited, Patanjali agro Arya limited, Patanjali aromatics private limited, Patanjali Madhuram Udyog private limited, Patanjali Paridhan private limited, Patanjali Parivahan private limited, Patanjali Pey private limited, Patanjali textiles private limited, Patanjali food and herbal park limited, Patanjali bio research institute private limited, Patanjali agro herbal research private limited. मतलब <laughs> बहुत ज़्यादा है यार, बहुत ज़्यादा। ओके, एक बार फिर से वापस आते हैं कि जो शुरुआत में हुई थी BabaRamdev जी एलोपैथिक वाले बयान पर देश भर में विवाद विवाद हुआ। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने एक प्रेस रिलीज किया जिसमें उन्होंने बताया कि 1200 से अधिक ज़्यादा डॉक्टरों की जान गई है कोरोना वजह के कोरोना के कारण, और आप ऐसे बयान ना दीजिए ताकि उनका मनोबल टूटे, लोगों का विश्वास उठे दवाइयों से। तो ये बात बोली। आधुनिक एलोपैथी पर कीचड़ उछालने की कोशिश ना करें, ये बात इन्होंने बोली। ये भी एक फैक्ट है कि योग गुरु और उनके सहयोगी सहयोगी बालकृष्ण बीमार होने पर खुद आधुनिक मेडिकल एलोपैथिक ट्रीटमेंट ले चुके हैं। अब ये ऐसे दावे इसलिए कर रहे हैं ताकि अपनी दवाइयाँ बचा सके। ये बात बोली है किसने? इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने। ओके, आखिरकार रामदेव जी ने विवाद बढ़ता देख अपना बयान तो खैर वापस ले लिया है। मुद्दे को एक तरीके से एलोपैथिक वर्सेस आयुर्वेदिक रंग देने की कोशिश की गई थी। BabaRamdev जी अच्छी तरह समझ गए हैं कि एक ऐसी डिबेट जिसका फ़ायदा किसको होगा, पतंजलि आयुर्वेद को होगा।
खैर, ये तो थी टोटल आज की इस वीडियो में आप लोगों को ये बताने की कोशिश की। अब काफ़ी सारे लोग ये बोलेंगे कि भाई ये देखो इन्होंने इनको इतना साथ मिला है। देखिए, शुरुआत में इन्होंने मेहनत की है और एक कंपनी जो भारत की अगर तरक्की करती है तो उसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। मैं तो चाहता हूँ कि हर कंपनी इतना तरक्की करे, हमारे देश की हर कंपनी इतना तरक्की करे कि आत्मनिर्भर बने, किसी और के ऊपर डिपेंड ना रहना पड़े। देखें तो ये हिंदुस्तान यूनिलीवर है, नेस्ले है, कितना ज़्यादा प्रोडक्ट भारत में लेकर आती है और कितना रेवेन्यू जनरेट करके भारत का पैसा अपने देश में लेके जा रही है। तो बेशक हमारी कंपनियों को आगे लाने की ज़रूरत है, तो इसके अंदर कोई बुराई करने वाली बात नहीं है। ये सब सारी चीज़ें जो मैंने बताई हैं वो तो एक तरीके से इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिव टाइप की थी, तो इसमें मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई आपत्ति होनी चाहिए। कुछ लोग कहेंगे कि भैया ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, इतना इतना कारोबार कर रखा है इन्होंने, लूट लिया, ऐसा कुछ नहीं होता। आप में दम है तो आप कंपनी शुरू कर लीजिए और आप कर लीजिए जिनको मतलब इतना बढ़ना है तो। ओके, तो आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को। Thank you for watching this video और मिलते रहेंगे ऐसी ही वीडियो के साथ।